Assalamualaikum viewers, welcome to Haniya lodhi kitchen. Viewers, आज Haniya lodhi kitchen में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बहुत ही मज़ेदार सी चिकन और bhindi की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो ये चिकन और bhindi का जो सालन है वो मैंने किस तरीके से बनाकर तैयार किया है, आइए इसकी जो रेसिपी है वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पर तकरीबन दो कप जितना ऑयल गरम कर लिया है। इसमें मैंने ऐड की तकरीबन तीन अदद बारीक कटी हुई प्याज, इसको मैंने यहाँ पर लाइट ब्राउन होने तक के लिए फ्राई कर लिया है। तो अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी यहाँ पर तकरीबन दो अदद बारीक कटे हुए टमाटर और इसको मैं यहाँ पर अच्छी तरीके से प्याज के साथ भून लूँगी। दोनों चीज़ों को मैंने यहाँ पर अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। अब इसमें ऐड किया वन टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून भरकर नमक और इसी के साथ मैंने इसमें ऐड किया वन टेबल स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट। अब अच्छी तरह से ना इन तमाम मसालों को मैं यहाँ पर भून लूँगी। दो से तीन मिनट के लिए मैंने यहाँ पर तमाम मसालों को जो है वो भून लिया है। और अब यहाँ पर तकरीबन मेरे पास है हाफ़ के जी जितना चिकन मिक्स बोटी ली है मैंने, तो ये मैं इसमें डाल दूँगी और चिकन को मैं यहाँ पर मसाले में अच्छी तरीके से भून लूँगी। अच्छी तरह से इसको मैं यहाँ पर गला लूँगी मसाले में। तो यहाँ जो है वो मैंने चिकन को इसमें चार से पाँच मिनट के लिए भून लिया अच्छी तरह से। तो अब इस पॉइंट पर ना मैं इसमें bhindi ऐड करूँगी। तो यहाँ मैंने ली है तकरीबन एक पाव जितनी bhindi, इसको मैंने इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था, ये इसमें जाएगी सारी। और इसको भी मैं यहाँ पर चिकन के साथ भून लूँगी अच्छी तरह से। दो से तीन मिनट के लिए इसको भी मैं यहाँ पर चिकन के साथ भूनूंगी bhindi को। तो दोनों चीज़ों को एक साथ भूनने के बाद अब मैं इसको कवर करके तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए गला लूँगी। तो यहाँ जो है वो पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं हमारे सालन को गलते हुए। तो ये देख सकते हैं आप लोग, चिकन और bhindi का जो सालन था वो हमारा यहाँ पर तैयार हो चुका है। तो इस पॉइंट पर अब मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। तो अगर आप लोगों को इसकी रेसिपी पसंद आई हो तो आप भी इसको ज़रूर घर में बनाकर ट्राई करें। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप लोगों तक पहुंच सके। अल्लाह हाफ़िज़।